बिग बॉस अपने फिनाले से महज एक हफ्ता दूर है। ऐसे में घर में हो रहा था ticket to finale task. Ticket to finale task में Aly Goni, rahul vaidya और rubina dilaik के बीच में एक तगड़ा कंपटीशन देखने को मिला, लेकिन आखिरकार इस टास्क को rubina dilaik ने जीत लिया है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, ticket to finale जीत कर rubina dilaik बन गई हैं फिनाले में पहुंचने वाली पहली कंटेस्टेंट। हालांकि रुबीना के टास्क जीतने से अली, राहुल और जैस्मिन बिल्कुल भी खुश नजर नहीं आ रहे थे, जिस वजह से उनकी रुबीना और पारस के साथ में बड़ी लड़ाई हो गई। दरअसल ticket to finale task का डिसीजन पारस के हाथ में था और पारस ने rubina dilaik को इस टास्क का विनर बना दिया। ऐसे में पारस छाबड़ा से अली और राहुल बहुत ज्यादा नाराज हो गए और उनसे लड़ाई करने लगे। वहीं दूसरी तरफ jasmin bhasin rubina dilaik से इतनी ज्यादा चिढ़ गई कि उन्होंने रुबीना को उल्टा सीधा कहना शुरू कर दिया, जिसके बाद रुबीना ने वापस जवाब देते हुए कहा कि आप गेम में नहीं हैं तो आप इस तरीके की बातें ना करें। लेकिन चुप होने की बजाय जैस्मिन ने अपनी लड़ाई जारी रखी और रुबीना को उल्टा सीधा कहना शुरू कर दिया और ये लड़ाई धीरे-धीरे एक बड़ी लड़ाई में तब्दील हो गई। आपको बता दें कि घर में पारस छाबड़ा ने हाल ही में एंट्री ली है, वो देवोलीना की प्रॉक्सी बनकर आए हैं। लेकिन देवोलीना की प्रॉक्सी होने के बावजूद पारस छाबड़ा इस सीजन में भी अपना दिमाग लगाने में लगे हुए हैं। पारस ने पहले तो कोशिश की कि वो ticket to finale task को भी रद्द करवा दे, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो उन्होंने अपना दिमाग लगाया और उन्होंने rubina dilaik को ticket to finale task जितवा दिया। अब ऐसे में राहुल और अली बहुत ज्यादा चिढ़ गए और दोनों का पारस के साथ में एक बड़ा झगड़ा हो गया। अब देखना ये होगा कि ticket to finale task Rubina Dilaik के जीतने के बाद घर में अब कंटेस्टेंट्स के बीच में कोई और टास्क होता है या फिर इन्हीं कंटेस्टेंट्स में से कोई एक इस हफ्ते घर से बेघर होता है। खैर, रुबीना के फैंस के लिए तो ये अच्छी खबर है कि rubina dilaik नॉमिनेशन में नहीं है और डायरेक्ट फिनाले में पहुंच चुकी है। तो ये थी हमारी rubina dilaik से जुड़ी एक खास रिपोर्ट। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Twitter, Facebook, Instagram पर फॉलो करना ना भूलें।